बच्चों, हमने देखा कि पंचवर्षीय योजनाओं के अंतर्गत कृषि के विस्तार और विकास के लिए बहुत सारे प्रयास किए गए और काफ़ी हद तक इसमें हमको सफलता भी मिली। स्वतंत्रता के समय भारतीय कृषि का जो हाल था, जो उसकी अवस्था थी, उसके अपेक्षा वर्तमान में अगर हम कृषि की बात करें तो काफ़ी सुधार हुआ है। आज के अध्याय में हम देखेंगे कि स्वतंत्रता के बाद कृषि उद्योग और विदेशी व्यापार में कौन-कौन से परिवर्तन आए हैं और इनमें सुधार के लिए किस-किस तरह के प्रयास समय-समय पर सरकार के द्वारा किए गए हैं। कृषि की अगर हम बात करते हैं तो अगर हम यहाँ पर कृषि का महत्व देखते हैं, यानी भारतीय अर्थव्यवस्था से अगर हम इसको जोड़ते हैं और देखते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का क्या महत्व है, तो यहाँ हम देखते हैं कि सबसे पहले अगर हम सकल घरेलू उत्पाद की बात, जीडीपी की अगर बात करें, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन की बात करें, सकल घरेलू उत्पाद की, तो यहाँ हम देखते हैं कि पहले जो जीडीपी में कृषि का जो योगदान था 25% के लगभग था, जो कि प्राथमिक उद्योगों की अगर बात करें तो प्राथमिक क्षेत्र के जो उद्योग हैं उनमें कृषि जो है वो सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है और इसका जो जीडीपी में योगदान था वो लगभग 18 से 25 प्रतिशत के लगभग था। लेकिन अभी अगर हम बात करें तो सकल घरेलू उत्पाद में प्राथमिक क्षेत्र की अगर हम बात करें तो कृषि का योगदान उसमें यहाँ पर 18 से इक्यावन प्रतिशत तक बढ़ चुका है। तो एक तो आर्थिक विकास में जीडीपी के साथ, जीडीपी ग्रोथ के साथ कृषि ने काफ़ी योगदान दिया। दूसरा अगर हम इसकी बात करें तो हम देखते हैं कि भोजन और चारे की पूर्ति की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा भोजन की, चाहे हम तिलहन दलहन फसलों की बात करें, सभी तरह के भोजन की जो आपूर्ति होती है वो हम देख रहे हैं कि कृषि के द्वारा ही हो पा रही है। साथ ही अगर पशुओं के चारों की भी अगर हम बात करें तो बचे हुए भूसे या जो हरे जो अवशेष बच जाते हैं इनका प्रयोग हम चारे के रूप में करते हैं, तो इनका भी एक काफ़ी योगदान कृषि फसलों से मिला है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे देखते हैं तीसरे योगदान की, तो रोजगार की अगर हम बात करते हैं तो रोजगार को यहाँ पर कृषि में से नकारा नहीं जा सकता कि कृषि का योगदान देश के लोगों को रोजगार प्रदान करने में काफ़ी हद तक रहा है। एक देश की लगभग 50% आबादी अभी भी ऐसी है जिसका कहीं ना कहीं संबंध रोजगार से अभी भी हमें देखने को मिल रहा है।
अगले हम इसके योगदान की बात करें तो हम देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे उद्योग हैं जहां पर कच्चा माल जो है वो कृषि से प्राप्त होता है। जैसे हम बात करें रेशम उद्योग की या जूट उद्योग की, तेल पर आधारित जो उद्योग हैं, तो ये सारे उद्योग ऐसे हैं जिनके लिए कच्चा माल अभी भी हमेशा से और अभी भी कृषि से ही प्राप्त होता रहा है। वैसे ही अगले हम इसके पॉइंट की बात करें तो हम देखते हैं कि कृषि का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भी काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान हुआ है। बहुत सी ऐसे श्रेष्ठ किस्म के खाद्यान्नों का उत्पादन हमारे देश में होता है, जिनका जब हम हमारे देश में हम पूर्ति करने के बाद जो शेष बच जाती है उनको हम दूसरे देशों में निर्यात कर देते हैं, तो यहाँ से हमको विदेशी मुद्रा की प्राप्ति भी होती है। वैसे ही अगले अगर हम पॉइंट की बात करें तो घरेलू व्यापार भी कृषि से अछूता नहीं रहा है। कहीं ना कहीं जो घरेलू व्यापार जो चलाया जा रहा है देश के अंदर, वहाँ पर भी कृषि उद्योगों के द्वारा ही जो कच्चे माल है वो प्राप्त हो पा रहे हैं। वैसे ही अगर हम इसके अगले बिंदु को देखें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर जब हम आयात निर्यात की बात करते हैं, विदेशी व्यापार की बात करते हैं, तो केवल खाद्यान्न फसलें ही नहीं बल्कि ऐसे बहुत सारी व्यापारिक फसलों का उत्पादन कृषि के अंतर्गत होता है जिनका हम दूसरे देशों में निर्यात करते हैं। तो आयात निर्यात व्यापार हम कह सकते हैं कि विदेशी व्यापार में या विदेशी मुद्रा की प्राप्ति में भी कृषि का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। अब अगर हम बात करें कि भारतीय कृषि की विशेषताओं की क्या-क्या है इसकी विशेषताएं, तो हम इसमें सबसे पहला बिंदु जो है वो हम देखते हैं कि एक तो वैज्ञानिक ढंग से की जा रही है कृषि। पहले की जब हम बात कर रहे थे, जब देश स्वतंत्र हुआ तो वहाँ पर हम देखते हैं कि लगभग 70% जो आबादी थी वो कृषि पर निर्भर थी, लेकिन लोगों की आजीविका का मुख्य स्रोत ही कृषि था। लेकिन अगर वहाँ पर हम कृषि की अवस्था देखें तो बहुत बीमार रुग्ण अवस्था में जो कृषि की स्थिति थी वो थी। उन्नत बीजों फसलों, उन्नत बीजों का या मशीनों का, यंत्रीकृत किसी भी पद्धति का वहाँ हम प्रयोग नहीं करते थे। लेकिन अगर हम आज की बात करें तो आज जो हम कृषि कर रहे हैं उसमें वैज्ञानिकता को भी हमने वहाँ पर महत्व दिया है, वैज्ञानिक ढंग से वो कृषि की जा रही है। हम उन्नत किस्म के बीजों का प्रयोग कर रहे हैं, रासायनिक खादों का प्रयोग कर रहे हैं, उर्वरकों का प्रयोग कर रहे हैं। ट्रैक्टर जैसे परंपरागत जो हाथ से जो जुताई की जाती थी उसका स्थान धीरे-धीरे ट्रैक्टर ने लिया और उसके साथ-साथ हम कटाई के लिए भी थ्रेसर जैसे मशीनों का प्रयोग करने लगे। तो आज जो कृषि की स्थिति है, भारतीय कृषि की जो स्थिति है वो कहीं ना कहीं वैज्ञानिक ढंग से की जाने वाली कृषि का रूप ले चुकी है। वैसे ही अगर हम इसकी विशेषता की बात करें तो हम देखते हैं कि अभी भी भारतीय कृषि में जो है वो उतार चढ़ाव आते रहते हैं, यानी किसी वर्ष किसी वस्तु का उत्पादन, किसी फसल का उत्पादन बहुत अच्छा होता है तो किसी वर्ष बहुत कम होता है। या दूसरे शब्दों में हम कहें तो हमने ये पहले भी देखा था कि भारतीय कृषि जो है उसे हम कहते हैं कि मानसून का जुआ है।
मानसून पे पूरी तरीके से आधारित है। बहुत सारे क्षेत्र, बहुत सारे राज्य अभी भी ऐसे हैं जहां सिंचाई के लिए पर्याप्त मात्रा में सिंचाई साधनों की व्यवस्था ना हो पाने के कारण आज भी जो कृषि है वो पूरी की पूरी वर्षा के जल पर निर्भर है। और आप स्वयं भी देख रहे हैं कि ये जो मानसून है वो समय बेसमय ही आ रहा है, जहाँ पर ठंड में जबकि वर्षा नहीं होनी चाहिए तो अतिवृष्टि हो जा रही है, बहुत ज़्यादा बारिश हो जा रही है। और जब कृषि के लिए, फसलों के उत्पादन के लिए वर्षा की ज़रूरत पड़ रही है मई और जून जुलाई के महीनों में, तो जब होनी चाहिए वर्षा तो वर्षा वहाँ पर होती नहीं है। दूसरी ऐसी भी स्थिति बनती है, हम देखते हैं कि कहीं अतिवृष्टि होती है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, तो कहीं अनावृष्टि की स्थिति बन जाती है, यानी बिल्कुल भी बारिश नहीं होती। तो ये जो बारिश का भी जो असमान वितरण है, ये भी एक महत्वपूर्ण कारण है कि जो भारतीय कृषि का जो उत्पादन है उसमें बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव हमको देखने को मिलता है। अगले बिंदु की अगर हम बात करें तो देखते हैं कि अभी भी जो कृषि है वो अपने साथ साथ एक छिपी हुई बेरोजगारी को लेकर चलती है। सभी किसानों को के पास जो खेत हैं वो इस तरह के नहीं है कि उनमें वर्ष भर खेती की जाए। कुछ किसान ऐसे हैं जो वर्ष के छः महीना खेती करते हैं और छः महीना वो जो बेरोजगार रहते हैं। तो कहीं ना कहीं एक बेरोजगारी भी यहाँ पर है, जिसे हम छिपी हुई बेरोजगारी भी कह सकते हैं। अगले बिंदु की अगर हम बात करें तो परंपरागत आदतें जो है वो अभी भी भारतीय कृषि व्यवस्था में बनी हुई हैं, यानी बहुत सारे क्षेत्र और बहुत सारे कृषक ऐसे भी हैं जो अभी भी वैज्ञानिक ढंग को अपनाना नहीं चाहते हैं या रासायनिक बीज अच्छे किस्म के जो खाद है, रासायनिक खाद या बीजों का प्रयोग नहीं किया जा रहा है, तो परंपरागत आदतों के कारण कहीं ना कहीं कृषि में पिछड़ापन अभी भी बना हुआ है। तो ये तो थी भारतीय कृषि की विशेषताओं की। अब अगर हम बात करें कि भारतीय कृषि में समस्याएं क्या हैं, स्वतंत्रता से लेकर आज तक पंचवर्षीय योजनाओं के दौरान बहुत से योजनाएं यहाँ पर बनाई गई कृषि को विकसित करने के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई कारण ऐसे थे जो यहाँ पर समस्या जो है वो यथावत बनी रही। आइए देखते हैं कि कौन-कौन सी समस्याएं थी। तो पहली अगर हम समस्या की बात करें तो हमने जैसे अभी बात की कि पूरी की पूरी जो मानसून पर निर्भरता है ये गलत है। सिंचाई के लिए पर्याप्त साधन नहीं है तो उस क्षेत्र की जो कृषि है वो जैसा एक्सपेक्ट किया गया, जैसा अपेक्षा की गई, वास्तव में वैसा उत्पादन हो नहीं पाता है, क्योंकि मानसून कभी जल्दी आ रहा है, कभी देर से आ रहा है, कभी अतिवृष्टि की स्थिति में आ रहा है, कभी अनावृष्टि की स्थिति में आ रहा है, तो कहीं ना कहीं ये कृषि को पूरी तरीके से प्रभावित कर देता है।
दूसरी अगर हम बात करें प्राकृतिक आपदाओं की, तो जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि प्राकृतिक आपदाओं को हम मानसून से भी जोड़कर देख सकते हैं। कहीं तूफान या अतिवृष्टि, ओलावृष्टि, जैसे आपने देखा कि इस वर्ष दिसंबर के महीने में जबकि फसलों के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो ओलावृष्टि हानिकारक होती है और ओलावृष्टि के कारण बहुत सारे किसानों की, बहुत सारे क्षेत्रों के किसानों की फसलें जो हुई वो ख़राब हो गई। तो इस तरह की जो प्राकृतिक आपदाएं होती है जिनके बारे में हम पहले से सोचे नहीं रहते, प्रिपेयर नहीं रहते, तैयार नहीं रहते हम उससे बचाव का, और अचानक से अगर कोई ऐसी प्राकृतिक आपदा आ जाती है तो कहीं ना कहीं वो कृषि के लिए हानिकारक सिद्ध हो जाती है। तीसरी अगर हम इसकी समस्या की बात करें तो हम देखते हैं कि साख का अभाव है। जहां एक और हम बात तो करते हैं कि कृषि के विकास के लिए, कृषि के विस्तार के लिए बहुत सारे जो है कृषि विकास बैंक, कृषि विकास ग्रामीण बैंक, व्यापारिक बैंक, इस तरह के हम बहुत से बैंकों का नाम सुनते हैं, बहुत सारे हम निजी साख के बारे में भी देखते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी ये जो साख है इनमें लेन देन का जो नियम कानून है वो इतना सख्त है कि कृषक अभी भी उधार लेने, ऋण लेने से डरते हैं, या कहा जाए तो अभी भी कृषि के क्षेत्र में साख का अभाव बना हुआ है। वैसे इसकी अगली समस्या की अगर हम बात करें तो जैसे हमने देखा कि परंपरागत दृष्टिकोण है, जो कृषक जो है वो अभी भी परंपरावादी है, उनका अभी भी मानना है कि हम रासायनिक खाद की जगह हम गोबर की खाद का ही प्रयोग करें, या जो हमारे खेत के जो पहले से प्राचीन समय से हम जिन बीजों का प्रयोग करते आ रहे हैं उन्हीं बीजों को हम यथावत उनका प्रयोग जारी रखें। नया कुछ भी कृषि में जब कोई आविष्कार हम करते हैं, कुछ हम नया लाना चाहते हैं कृषि में, तो वो वहाँ पर क्योंकि सहयोग नहीं मिल पाता है, परंपरागत जो दृष्टिकोण है वही अपनाए हुए हैं आज भी किसान, तो ये कहीं ना कहीं कृषि के विकास को रोकती है, बाधा उत्पन्न करती है। वैसे ही हम इसका अगला बिंदु देखें तो यहाँ पर ये एक महत्वपूर्ण बिंदु ये भी देखता है कि व्यवस्थित विपणन प्रणाली का अभी भी अभाव बना हुआ है। कृषि के क्षेत्र में जब फसलों का उत्पादन बहुत अच्छा हो जाता है, बहुत अच्छी उर्वरता के साथ जब हम फसलों का उत्पादन करते हैं तो उत्पादन तो हो गया, लेकिन अब उन फसलों को मार्केट तक कैसे पहुंचाया जाए, उनकी मार्केटिंग कैसे की जाए, बाजार तक वो कैसे जाएं, और अगर वो बाजार तक चले भी गए हैं तो जिन किसानों ने उन पर मेहनत की है, उनको उगाया, उसका सही दाम उन किसानों को कैसे मिले। तो यहाँ पर बात आती है विपणन की, यानी मार्केटिंग की। तो आज भी विपणन, सही विपणन या सही मार्केटिंग की जो समस्या है वो यथावत बनी हुई है। उसके बाद हम अगला बिंदु अगर देखें तो जोतों का जो आकार है, या दूसरे शब्दों में सरल शब्दों में कहें तो खेतों का जो आकार है वो अनार्थिक है। हालांकि चकबंदी नियमों के तहत इन जोतों को बड़ा करने का भी प्रयास किया गया, लेकिन आज भी ऐसे कई जोते हैं, कुछ खेतों के आकार इतने छोटे हैं कि उन पर जो वैज्ञानिक ढंग है, यानी ट्रैक्टर का प्रयोग या थ्रेसर मशीन का प्रयोग कर पाना संभव नहीं है, तो उनकी जो समस्याएँ हैं कृषि को लेके, उत्पादन के विस्तार या विकास को लेके, वो वैसे की वैसी बनी हुई हैं। हमने जिन समस्याओं के बारे में जाना, भारतीय कृषि की जिन समस्याओं के बारे में अध्ययन किया, उनको हम कैसे दूर कर सकते हैं, उन समस्याओं का समाधान कैसे किया जा सकता है। तो अगर हम समस्याओं के समाधान की बात करें तो हम यहाँ पे देखते हैं कि सबसे पहले हमको भूमि सुधार पर जाना होगा। भूमि सुधार की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ हमको जो कुछ काम करने होंगे, बिचौलियों को हटाना होगा। हमने विपणन की बात कही, एक किसान जब किसी वस्तु का उत्पादन करता है तो उसको जो उत्पादन लागत आती है और वास्तव में उसका जो मूल्य मिलना चाहिए, लागत और विक्रय मूल्य का जो बीच का जो डिफरेंस रहता है, बीच का जो लाभ रहता है, वो कई बिचौलियों में बट गया रहता है। तो यहाँ पर जो बिचौलिए हैं उनको हटाया जाना चाहिए। प्रयास किया जाना चाहिए कि कृषक द्वारा डायरेक्ट मार्केट में उस वस्तु को बेचा जा सके, ताकि किसानों को जो उनकी उत्पादकता की जो लागत है उत्पादन की और जो लाभ है वो पर्याप्त मात्रा में प्राप्त हो सके। अगली अगर हम बात करें भूमि सुधार के अंतर्गत तो लगान के कुछ नियम निर्धारित किए जाने चाहिए। बहुत सारे कृषक ऐसे अभी भी हैं जिनकी अपनी कोई भूमि नहीं है, वो किराए से लेकर या लगान पटाकर वो भूमि लेकर कार्य करते हैं, लेकिन अनावश्यक रूप से अत्यधिक लगान लगा देना भी कहीं ना कहीं जो उनको किसानों को जो आय होनी चाहिए थी या जो लाभ होना चाहिए था वो इसको रोक देता है। तो सरकार को चाहिए कि लगान के लिए जो है वो पर्याप्त नियम यहाँ पर बनाए जाएँ। उसके बाद हम चकबंदी की बात करते हैं भूमि सुधार के लिए। जैसे कि हमने देखा कि जोतों के आकार इतने छोटे हैं कि वहाँ पर हम परंपरागत ढंग से ही कृषि कर पाते हैं, वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग नहीं कर पाते। तो कहीं ना कहीं चकबंदी की व्यवस्था के द्वारा इन जोतों के आकार को बढ़ाने का प्रयास भी किया जाना चाहिए। अगला अगर हम भूमि सुधार की बात करें तो हम सहकारी खेती को भी भूमि सुधार के अंतर्गत यहाँ पर हमको कृषि के विस्तार के लिए प्रयोग में लाया जाना चाहिए, यानी कि सहकारिता को भी भूमि सुधार का एक आधार बनाया जाना चाहिए जिससे कृषि में और अधिक विस्तार या विकास हो सके। अब भूमि सुधार के साथ साथ हमको यहाँ पे तकनीकों में भी सुधार करना होगा। तकनीकों के सुधार की अगर हम बात करें तो उत्तम बीज का प्रयोग करने के लिए किसानों को प्रेरित करना या उनको सस्ते दाम में आ, कम दाम में आ, अच्छे बीज उपलब्ध कराना, रासायनिक खाद उपलब्ध कराना, उर्वरकों की उपलब्धता करवाना। अब कीटनाशक की भी उपलब्धता बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारी जो फ़सलें हैं वो कीटों के प्रभाव से भी नष्ट हो जाती हैं तो वहाँ पर भी किसानों को हानि होती है। तो कीटनाशक भी किसानों को कम दाम में उपलब्ध कराना और साथ ही साथ किसानों को प्रेरित करना कि अपनी कृषि की प्रक्रिया में वो यंत्रीकृत पद्धति को अपनाएँ। यानी कि हाथ के द्वारा कृषि करने में जो समय लगता है उसकी अपेक्षा अगर यंत्रों की सहायता से कृषि की जाती है तो शायद और अच्छा लाभ किसान किसानों को मिल सके। तो इन सब चीज़ों को अपनाने के लिए किसानों को प्रेरित करना। और उसी तरह जिस तरह हमने भूमिगत, भूमि के लिए सुधार किए, उसके बाद हमने परम तकनीकों में सुधार किया, ठीक उसी तरह यहाँ पर कृषि कृषि में सुधार के लिए कुछ अन्य सुधार की बात कही गई है, जैसे कि सिंचाई सुविधाओं का विस्तार किया जाना चाहिए। हमने देखा कि मानसून की अनिश्चितता के कारण जो कृषि है वो कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक प्रभावित हो जाती है। तो सभी को व्यवस्था की जानी चाहिए सभी राज्य की सरकार के द्वारा कि सिंचाई की जो है वो कृषि के क्षेत्र में पर्याप्त व्यवस्था हो, चाहे वो नहर के द्वारा हो या ट्यूबवेल के द्वारा हो या हैंडपंप के द्वारा हो, किसी के भी द्वारा द्वारा अगर सिंचाई की सुविधा की बात की जाती है, सिंचाई की पर्याप्त सुविधाएँ दे दी जाती हैं, तो कृषि को सिर्फ वर्षा के जल पर ही निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। अगला अगर हम बात करें साख की, तो हमने जैसे कि समस्याओं में देखा कि साख यानी उधार लेने की जो समस्या है कृषि में, अगर उन किसानों को बीज खरीदना है, रासायनिक खाद उर्वरक खरीदने हैं, कीटनाशक की ज़रूरत है, तो इन सब चीज़ों के लिए कहीं ना कहीं पैसे की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन साख के जो नियम है वो इतने उलझे हुए से नियम होते हैं कि किसानों को समझना और फिर बहुत ज़्यादा ब्याज के साथ ऋण लेना कहीं ना कहीं थोड़ा सा दिक्कत वाली बात यहाँ आती है। तो साख की जो सुविधाएं हैं वो आसान करनी चाहिए। वैसे ही यहाँ पर हम देखते हैं कि विपणन की व्यवस्था के बारे में हमने देखा कि एक बहुत महत्वपूर्ण समस्या है कि उत्पादन तो हो गया लेकिन बाजार तक उसको कैसे ले जाया जाए, उपभोक्ता तक उसको कैसे पहुंचाया जाए। तो यहाँ विपणन की जो स्थिति निर्मित होती है, मार्केटिंग की जो स्थिति निर्मित होती है, वो एक बहुत बड़ी समस्या है। तो यहाँ पर विपणन की जो समस्या है उसका समाधान किया जाए, जो कृषक जो है उनका जो उत्पाद है उसको मार्केट तक कैसे पहुँचाया जाए, इस दिशा में भी पर्याप्त कदम उठाए जाएँ। वैसे ही हम बात करें कि कीमत समर्थन मूल्य का, तो जैसे कि आप अपने दैनिक जीवन में या अपने घर में परिवार में सुनते ही होंगे, न्यूज़ में भी आपने देखा होगा कि सरकार जो है वो एक न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करती है। ये वो मूल्य होता है जिसमें एक प्रत्येक प्रकार की जो फसलें होती हैं उनका एक न्यूनतम खरीदी मूल्य निर्धारित किया जाता है कि किसी भी दशा में कम से कम इतना मूल्य सरकार उस वस्तु का किसान को अवश्य देगी। वास्तव में देखा जाए तो ये एक प्रकार का किसानों के लिए जो चिंता वाली बात होती थी कि अगर फसलों का मूल्य उचित ना मिला तो फिर उनको लॉस होगा और अगली बार वो अपने अगर अच्छे बीजों को, को नहीं खरीद पाए तो किस तरह से वो खेती करेंगे। तो उनको संतुष्ट करने के लिए, उनके चिंताओं को दूर करने के लिए सरकार ने एक समर्थन मूल्य तय कर दिया, एक कीमत, समर्थन कीमत का नियम यहाँ पर बना दिया कि किसी भी दशा में जो कृषक हैं उनको हानि ना होने पाए। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ों को अगर हम इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अगर कृषि विकास और विस्तार की योजनाएँ बनाएँ तो काफ़ी हद तक कृषि के क्षेत्र में जो समस्याएँ हैं उनका समाधान आसानी से किया जा सकता है। अब कृषि के विकास और विस्तार के लिए सरकार ने बहुत सारी योजनाएँ बना ली। पंचवर्षीय योजनाओं के दौरान भी हमने देखा कि कृषिगत समस्याओं को ध्यान में रखकर बहुत सारी योजनाओं को उसके अंतर्गत शामिल किया गया। इससे हमें क्या सुधार हुए, आ, हमने जो अपेक्षा की थी इन योजनाओं के बारे में, क्या वो आ, हमें वो फलीभूत हो पाई, क्या हम उन समस्याओं का समाधान कर पाए? आइए देखते हैं। अगर हम बात करें कृषि सुधारों की उपलब्धियों की, तो यहाँ पर जो आंकड़े हम देखते हैं, ये आंकड़े हमें बताते हैं कि कहीं ना कहीं हमने जिन योजनाओं का निर्माण किया और उसका संचालन किया, कहीं ना कहीं वो हमारे लिए लाभप्रद रही। सबसे पहले अगर हम बात करें उत्पादन में वृद्धि की, तो हम यहाँ पर एक कुछ गेहूँ और चावल के आंकड़ों के आधार पर अगर हम देखना चाहें तो हम देखते हैं कि गेहूँ का उत्पादन जहाँ 1965-66 में दस दशमलव चार मिलियन टन था, वहाँ वही उत्पादन 2014-15 में छियानवे मिलियन टन हो गया। तो यहाँ पे काफ़ी वृद्धि हुई है। हमने जब योजनाओं के अंतर्गत कृषि सुधार की बात की और उन योजनाओं को लागू किया तो गेहूँ का, का उत्पादन भी बढ़ा और साथ ही साथ अगर हम चावल के उत्पादन की बात करें तो चावल का उत्पादन जहाँ उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में हम देखते हैं कि छत्तीस दशमलव छः मिलियन टन था, वही गेहूँ का उत्पादन 2014-15 में बढ़कर 103 मिलियन टन हो गया। तो मेजर डिफरेंस हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इन आंकड़ों के आधार पर कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि ये जो योजनाएँ हमने कृषि सुधार के क्षेत्र में बनाई और उनको लागू की, कहीं ना कहीं ये काफ़ी लाभप्रद साबित हुई हैं। दूसरा, अगर हम उत्पादकता में सुधार की बात करें तो हम देखते हैं कि चावल की जो उत्पादकता थी, जहां उन्नीस सौ साठ इकसठ में प्रति हेक्टेयर उत्पादकता 1013 किलोग्राम थी, वहीं 2013-14 में ये जो चावल की उत्पादकता है बढ़कर 2424 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हो गई। वैसे ही अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल में हम यहाँ पे देखते हैं कि उन्नीस सौ पचास इक्यावन में जहाँ खेती का जो कुल क्षेत्रफल था वो 13 करोड़ हेक्टेयर था, वहीं ये बढ़कर उन्नीस करोड़ हेक्टेयर के लगभग आज आ चुका है। तो इन आंकड़ों पर अगर हम एक नज़र डालते हैं तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि कृषि के क्षेत्र में इन योजनाओं से काफ़ी लाभ मिला है, काफ़ी विकास और विस्तार हुआ है। इसी तरह अगर हम किसानों के दृष्टिकोण की बात करें तो किसानों के दृष्टिकोण में भी काफ़ी परिवर्तन आया है। जहां हम पहले देखते थे कि किसानों का जो दृष्टिकोण है वो परंपरागत बना हुआ है, वहीं अब उनका जो दृष्टिकोण है वो परंपरागत से हटकर वैज्ञानिक दृष्टिकोण बन गया है। जो कृषक हैं वो गोबर की खाद की जगह अब रासायनिक खाद, उर्वरकों का भी प्रयोग करने लगे हैं। हाथ से जो खेती की जाती थी वहाँ पर बहुत कुछ परिवर्तन हो गया है। हम ट्रैक्टर का इस्तेमाल करने लगे और साथ ही साथ फसलों की कटाई के लिए थ्रेसर जैसी मशीनों का उपयोग किया जाने लगा। तो कहीं ना कहीं कृषकों के दृष्टिकोण में भी काफ़ी परिवर्तन देखने को मिला है। इसी तरह अगर हम खाद्यान्न उत्पादकता में आत्मनिर्भरता की बात करें तो जैसे कि हमने पिछले आंकड़ों को देखा तो हम यहाँ पर आसानी से कह सकते हैं कि अब हम खाद्यान्न के क्षेत्र में आत्मनिर्भर हम बन गए हैं। वैसे ही उद्योग के विकास की बात करें तो हम देखते हैं कि जूट, कपास, तेल और बहुत सारे ऐसे उद्योग हैं जिनके लिए कच्चा माल जो है वो कृषि से प्राप्त होता है, जिन्हें हम खाद्यान्न फसलों के अतिरिक्त व्यापारिक फसलों का नाम देते हैं। तो क्योंकि व्यापारिक फसलों के प्रोडक्शन में भी काफ़ी वृद्धि हुई है और व्यापारिक फसलों का जो क्षेत्रफल है उसमें भी विस्तार हुआ है, तो इस पूरे आंकड़ों को ध्यान में रखते हुए हम कह सकते हैं कि उद्योगों के विकास में भी काफ़ी योगदान यहाँ पर कृषि सुधार के साथ साथ प्राप्त हुआ है। तो ये तो थी कृषि सुधार की बात। अब अगर कृषि सुधार की अगर हम बात करें तो हरित क्रांति को यहाँ पर हमको इंट्रोड्यूस कराना बहुत ज़रूरी होगा। अब तक भी हरित क्रांति के बारे में आपने बहुत सुना होगा और बहुत सिंपल सी चीज़ है। जब हम हरित क्रांति की जब हम बात करते हैं तो यहाँ हरित का जो अर्थ है वो फसल से और क्रांति यानी कि काफ़ी हद तक उसमें होने वाला जो परिवर्तन है, यानी कृषि के क्षेत्र में, फसल के क्षेत्र में जो क्रांतिकारी परिवर्तन जो हुए हैं वो हरित क्रांति के द्वारा ही परिवर्तन हुए हैं। और हरित क्रांति की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो ये जान लेना जरूरी है कि भारत में उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हरित क्रांति के का जो है वो प्रारंभ हुआ। और वास्तव में देखा जाए तो ये जो उच्च पैदावार वाली किस्मों के बीजों का जो कार्यक्रम चलाया गया, जिसे एच वाई वी पी के नाम से भी जाना जाता है, उसके अंतर्गत यहाँ पर हरित क्रांति को शामिल किया गया। साथ ही हमने देखा कि हरित क्रांति से देश में कृषि के क्षेत्र में काफ़ी विकास हुआ, क्योंकि कृषि से संबंधित ही ये पूरी योजना थी। अगर हम इसके विकास की, इसके कितना इससे लाभ मिला है, कितनी ये योजना फलीभूत हुई है, इस पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि वास्तव में ये जो योजना चलाई गई वो दो चरणों में अलग-अलग चलाई गई। पहली जो हरित क्रांति के क्षेत्र में हरित क्रांति के नाम से चलाई जाने वाली योजना थी वो 1966-67 से शुरू होकर 1980-81 तक चली। ये जो प्रथम योजना थी, यानी कि प्रथम चरण था इस योजना का, वो जो विशेष खाद्यान्न फसलें हैं, यानी जो मूलभूत खाद्यान्न फसलें हैं जिनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत खाद्यान्न फसलों के रूप में देश को थी, जैसे कि चावल और गेहूं, तो स्पेशली इनके प्रोडक्शन में वृद्धि लाने के लिए प्रयास किया गया प्रथम चरण के अंतर्गत। यानी ये कोशिश की गई कि कैसे भी करके देश को चावल और गेहूं के क्षेत्र में कम से कम आत्मनिर्भर बनाया जा सके, ताकि देशवासियों की जो भोजन की जो समस्या है वो हल हो सके। अब अगर हम इसके दूसरे चरण की बात करें तो हरित क्रांति का ये जो दूसरा चरण है ये प्रारंभ होता है 1980-81 से और ये उन्नीस सौ छियानवे संतानवे तक चलता है। तो दूसरा जो इसका चरण था वो लगभग सभी क्षेत्रों में खाद्यान्न फसलों के चावल और गेहूं की फसलों के साथ-साथ अन्य जो तिलहन दलहन की जो खाद्यान्न फसलें हैं उन सभी क्षेत्रों में पर्याप्त विकास के लिए चलाया गया। अब अगर हम इसकी विशेषताओं की बात करें, हरित क्रांति की विशेषताओं की जब हम बात करते हैं तो परीक्षा के दृष्टिकोण से क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है तो इसे हम भली भांति जान लें कि जब हम हरित क्रांति की विशेषताओं की बात करते हैं तो सबसे पहली बात यहाँ पर आती है कि इसके द्वारा हमने उच्च पैदावार वाले बीजों की प्राप्ति कर ली। क्योंकि फसल जो है, हम कहते हैं ना कि बीज जैसे रहेगा वैसे ही फसल उगेगी, तो अगर बीज ही अच्छी क्वालिटी का हम डालेंगे तभी जाके हमको फसल अच्छी मिलेगी। तो सबसे पहला काम यहाँ पर किया गया कि उच्च पैदावार वाले जो बीज है उनकी उपलब्धता सुनिश्चित की गई। दूसरी इसकी विशेषता ये रही कि रासायनिक खादों के प्रयोग को यहाँ पे बढ़ावा दिया गया, यानी कि जो पहले परंपरागत विधि से जब खेती की जा रही थी वहाँ पर गोबर की खाद का प्रयोग जब जहाँ पर किया जा रहा था तो शायद अपेक्षा जो की जा रही थी उत्पादन की वो नहीं मिल पा रही थी, तो उसके स्थान पर यहाँ पर रासायनिक खादों के प्रयोग में भी बढ़ावा दिया गया। तीसरी इसकी विशेषताओं की बात करें तो कीटनाशकों के प्रयोग पर भी जोर दिया गया, जिससे जो फसलें हैं उनमें कीड़ों के जो प्रभाव से खराब हो जाती थी उसको बचाने के लिए कीटनाशकों के प्रयोग के बारे में जानकारी दी गई। और चौथी इसकी विशेषता की हम बात करें तो सिंचाई, जिसके बारे में हमने देखा कि प्रॉपर अभी तक कोई व्यवस्था नहीं हो पाई थी, मानसून पर ही आधारित थी पूरी की पूरी कृषि, तो हरित क्रांति के अंतर्गत सिंचाई की व्यवस्था में भी काफ़ी सुधार देखने को मिला।
अब अगर हम बात करें हरित क्रांति के प्रभाव की, हरित क्रांति के अंतर्गत जिन योजनाओं को हमने कृषि क्षेत्र में लागू किया उसका क्या प्रभाव पड़ा, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा जो देश है वो खाद्यान्न के क्षेत्र में आत्मनिर्भर हुआ। यानी हरित क्रांति के द्वारा उन्नत बीज, उन्नत किस्म के जो रासायनिक खाद है, कीटनाशक है, उनका जब प्रयोग किया जाने लगा तो कम से कम जो खाद्यान्न फसलें थी उनके क्षेत्र में जो देश था वो आत्मनिर्भर बनने लगा। दूसरी अगर हम बात करें यहाँ पर तो विक्रय अधिशेष की भी बात यहाँ पर आती है, यानी कि इतनी उत्पादकता होने लगी, इतना उत्पादन होने लगा कि देश में उसकी पूर्ति के बाद जो शेष है वो बच बचने लगा और हम निर्यात की बात भी यहाँ पर करने लगे। अपने देश में उत्पादित जो खाद्यान्न थे जिनका उत्पादन किया जाता था उन्हें हम बाहर देशों में निर्यात करने में भी सक्षम हो पाए। तीसरी हम बात करें अगर इसके प्रभाव की तो हम देखते हैं कि यहाँ पर जब हमने वैज्ञानिक ढंग से कृषि करना प्रारंभ किया तो उत्पादन जो मिला वो हमें उच्च गुणवत्ता वाला प्राप्त होने लगा। वैसे ही हमने यहाँ पे देखा कि जीवन स्तर में भी लोगों के काफ़ी सुधार आया, क्योंकि जो किसान लागत जो लगा रहे थे अपने कृषि व्यवसाय में, उनका लागत जो है वो उनको बहुत अच्छे से रिटर्न उनको प्राप्त होने लगा। साथ में वो स्वयं के लिए भी खाद्यान्न फसलों का काफ़ी अच्छा उत्पादन करने लगे। और विक्रय अधिशेष की बात में हमने देखा कि बची हुई जो फसलें थी, अतिरिक्त जो उत्पाद थे, उनको बाहर बेचकर वो लाभ प्राप्त करने लगे। इससे प्रत्येक जो देश के सभी किसान हैं उनके जीवन स्तर में काफ़ी सुधार आया। वैसे हमने यहाँ पे देखा कि कृषक जो अपेक्षा कर रहे थे जितने लाभ की, वो लाभ उनको इस सुधार के द्वारा प्राप्त हो सका। अब अगर हम इसकी सीमाओं की बात करें, जैसे हमने देखा कि बहुत सारी योजनाएं हमने लागू तो की लेकिन कहीं ना कहीं वो बीच में रुक गई या कंप्लीट होने के बाद भी उनका वैसा लाभ प्राप्त नहीं हो पाया जैसा हमने एक्सपेक्ट किया था। वैसे ही हरित क्रांति की भी कुछ अपनी सीमाएं, कुछ लिमिटेशंस रह गई। जैसे यहाँ पर ये कहा जा सकता है कि सीमित क्षेत्र में, जैसे हमने देखा कि पंजाब, हरियाणा या आंध्र प्रदेश जैसे क्षेत्रों में ये, क्योंकि हमने गेहूं और चावल पर यहाँ पर विशेष जोर दिया गया जो मुख्य खाद्यान्न फसलें उसके लिए, तो पंजाब, हरियाणा और आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों में विशेष तौर पर ये योजनाएं लागू की गई और बहुत सारे राज्य ऐसे रह गए जो इस योजना से अछूते रह गए। वैसे ही दूसरी अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर आ, किसानों की जो असमानता की बात थी, यानी कि बहुत सारे किसान अभी भी परंपरागत कृषि को ही बढ़ावा देते रहे, परंपरागत तकनीकों से ही कृषि करना चाहते रहे, उन्होंने वैज्ञानिक ढंग से कृषि को स्वीकार नहीं किया और ये भी एक महत्वपूर्ण कारण रहा कि हरित क्रांति जैसी योजना का भी उनको लाभ नहीं प्राप्त हो पाया।
तीसरा, अगर हम इसकी सीमाओं की बात करें तो आ, कहा जा सकता है कि अगर हरित क्रांति थी और कृषि के क्षेत्र में थी तो यहाँ पर व्यापारिक या खाद्यान्न फसलों में भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए था। लेकिन ये जो हरित क्रांति के साथ जो योजनाएँ चलाई गई वो केवल खाद्यान्न फसलों तक ही सीमित रह गई, व्यापारिक फसलों के उत्पादन को इससे कोई विशेष लाभ प्राप्त नहीं हो पाया। तो ये थी सीमाओं की बात। हमने देखा कि हरित क्रांति के द्वारा जब बहुत सी योजनाएँ कृषि क्षेत्र में लागू की गई तो कौन-कौन से लाभ हुए, कौन-कौन से उनकी सीमाएँ रह गई, क्या-क्या लिमिटेशंस रह गए। अब हम देखते हैं कि द्वितीय हरित क्रांति की जो हमने बात कही उसकी आवश्यकता क्यों महसूस हुई। तो सबसे पहला तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि 1960 के दशक की जिन योजनाओं की हमने बात की, वहाँ से द्वितीय जो हरित क्रांति की जो अवस्था है वहाँ पहुँचते तक इतना लंबा टाइम पीरियड हो गया था कि जनसंख्या में भी काफ़ी वृद्धि हो गई थी और जो टेक्नोलॉजी थी वो कहीं ना कहीं काफ़ी पुरानी हो गई थी और समय के साथ जलवायु मौसम में परिवर्तन के कारण भी हमने देखा कि वो वहाँ पर हमने जो इसके जो अवस्थाएँ जो हमने निर्धारित की थी, यहाँ पे योजनाएँ जो हमने बनाई थी वो कहीं ना कहीं धीरे-धीरे फिर वो व्यापक या प्रभावपूर्ण सिद्ध नहीं हुई और उत्पादन फिर से धीरे-धीरे घटता गया, या हम कह सकते हैं कि जनसंख्या वृद्धि के कारण भी जो पर्याप्त लाभ वहाँ पर मिल मिल पाना चाहिए था वो धीरे-धीरे जो है वो लाभ हमको नहीं मिल पाया। तो द्वितीय जो चरण थी, द्वितीय अवस्था थी, उसकी आवश्यकता यहाँ पे महसूस की जाने लगी। वैसे ही हम यहाँ पे कह सकते हैं कि हमने मौसम से बचने की जो बात कही, सिंचाई के पर्याप्त सुविधाओं की बात कही, काफ़ी परिवर्तन, काफ़ी विस्तार विकास इस क्षेत्र में किए गए, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मौसम और अनिश्चितकालीन जो बाजार में परिवर्तन होते हैं, ये कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिनसे अभी भी जो देश का किसान था वो सामना कर पाने में असमर्थ था। तीसरे अगर हम इसके की बात करें तो हम देखते हैं कि कृषि क्षेत्र में तो वृद्धि हुई, लेकिन अन्य क्षेत्रों में जो वृद्धि हुई थी, उद्योग व्यापार की अगर हम बात करें तो उनमें जो प्रतिशत वृद्धि थी वो उसकी अपेक्षा कृषि में जो प्रतिशत वृद्धि थी, वृद्धि थी आर्थिक विकास के नज़रिए से जब हम देखते हैं तो अभी भी कृषि में जो वृद्धि की दर थी वो काफ़ी कम थी। तो ये कुछ ऐसे कारण थे जिनको देखते हुए द्वितीय चरण या द्वितीय अवस्था की बात कही गई। आ, साथ ही ये भी रहा कि द्वितीय हरित क्रांति के अंतर्गत किन किन बिंदुओं को शामिल किया जाए, तो मिट्टी की गुणवत्ता के बारे में अभी तक किसी प्रकार का की कोई योजना नहीं बनाई गई थी, तो मिट्टी की गुणवत्ता के बारे में भी बात की गई। लगातार रासायनिक खादों के प्रयोग से कहीं ना कहीं मिट्टी की गुणवत्ता में भी गिरावट आने लगी। तो अब कृषि को विस्तार विकास देने के लिए, क्योंकि रासायनिक खाद का प्रयोग करना भी जरूरी था, लेकिन कैसे रासायनिक खाद के कुप्रभाव को रोका जाए और मिट्टी की गुणवत्ता को बनाए रखा जाए, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज था।
दूसरी अगर हम बात करें तो प्रयास किया गया कि जो उच्च मूल्य वाले जो कृषि उपज हैं, उनके प्रोडक्शन पर ध्यान दिया जाए, उनके उत्पादन पर ध्यान दिया जाए। अगली यहाँ पर जो बात आई वो जब हमने देखा समस्याओं के दौरान कि साख की पर्याप्त व्यवस्था नहीं हो पा रही थी अभी तक तो ये प्रयास किया गया कि कम से कम साख की व्यवस्था किसानों को हो सके, ऋण की व्यवस्था उनको आसानी से हो सके, ताकि जब भी उनको ज़रूरत पड़े वो आसानी से ऋण लेकर अपने कृषि कार्य को चला सके। वैसे ही हमने यहाँ पे देखा कि जो कृषि व्यवसाय हैं, कृषि व्यवसाय में जो लोग लगे हुए थे वहाँ पर एक छिपी हुई बेरोजगारी की बात आई थी कि वर्ष भर तो कृषि हो नहीं पाती है, आ, साल के किसी निश्चित समय में ही वो कृषि करते हैं, तो बाकी समय में पशुपालन या मछली पालन जैसे व्यवसाय को अगर बढ़ावा देती है सरकार तो छिपी हुई बेरोजगारी भी कहीं ना कहीं दूर की जा कर पाने में वो सक्षम हो पाएँगे। तो यहाँ पर ये भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ थी कि कहीं पशुपालन और मछली पालन जैसे उद्योगों का भी विस्तार किया जाए। साथ ही यहाँ पर बहुफसली खेती को भी बढ़ावा दिया गया। लगातार एक ही तरह की जो फसल उगाई जाती रहती है तो जो मिट्टी की जो उर्वरता होती है वो धीरे-धीरे समय के साथ समाप्त होने लगती है, तो बदल-बदल कर अगर फसलें उगाई जाए तो उसकी जो गुणवत्ता है वो बनी रहती है। तो इस दिशा में क्या किया जा सकता है, इस क्या योजनाएं बनाई जा सकती है, इस पर भी एक ध्यान आकर्षित करने के लिए जो द्वितीय चरण इसका था वहाँ पर बात कही गई। अब अगर कृषि क्षेत्र में विस्तार और विकास की बात यहाँ पर हो रही है तो यहाँ हमको किसानों को आर्थिक सहायता दी जानी चाहिए, ये भी एक महत्वपूर्ण बिंदु देखने को मिलता है। लेकिन आर्थिक सहायता के जब हम बात यहाँ पे करते हैं तो अर्थशास्त्रियों ने इसका जो अध्ययन है वो दो दृष्टिकोणों में अलग-अलग किया। कुछ इसके पक्ष में है लेकिन कहीं ना कहीं इसके विपक्ष का भी एक पहलू बनता है। जो इनके पक्ष में है उनका मानना है कि आर्थिक रूप से अगर कृषक मजबूत रहता है, सरकार उनको आर्थिक सहायता देती है, जैसे बीज में, उर्वरक में, रासायनिक खादों में कटौती देती है या सब्सिडी देती है, तो कहीं ना कहीं जो किसान है वो पर्याप्त मात्रा में अपनी फसल का उत्पादन कर सकता है, पर्याप्त लाभ प्राप्त कर सकता है। लेकिन विपक्ष की भी एक बात कहीं ना कहीं सही लगती है कि कटौती देकर या बार-बार उनको छूट देकर या सब्सिडी देकर कहीं ना कहीं हम उसकी आ, किसान की जो उत्पादन की जो उसकी स्वयं की आत्मनिर्भरता है कहीं ना कहीं हम उसको चोट पहुंचा रहे हैं। तो कुल मिलाकर पूरा पूरा जो कृषि के क्षेत्र में विकास या विस्तार के बारे में हमने अब, अब तक जो जाना, उसका एक मूलभूत उद्देश्य, मूलभूत बिंदु यही है कि कैसे हमको कृषि के क्षेत्र में विकास करना है।
कैसे हमको किसानों की जो समस्याएँ हैं उनसे आ, उनको सामने लाना है और उन समस्याओं का समाधान किस प्रकार करना है। अब इसके बाद हम देखेंगे कि कृषि के साथ-साथ जो देश के विकास में महत्वपूर्ण योगदान रखने वाला अगला क्षेत्र है यानी उद्योग, उद्योग की क्या भूमिका है देश के आर्थिक विकास में।